Welcome life with Sultana kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ baingan ka bharta, बहुत ही मज़ेदार स्मोकी फ्लेवर के साथ और बहुत ही मसालेदार होगा। यकीनन आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। जो लोग बैंगन नहीं खाते वो भी इस भुर्ते को बहुत शौक़ से खाएंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिए हैं दो अदद बैंगन और थोड़े बड़े साइज़ के लिए ही हैं। ये आधा किलो बैंगन है और इसमें मैंने इस तरह से इसमें कट लगा लिया है। कट लगाने का मकसद ये है कि इसके अंदर मैं डालूँगी हरी मिर्च और लहसुन की जवे और इसको मैं चेक भी कर लूँगी कि हमारे ये जो बैंगन है वो अंदर से ठीक है कि नहीं। और इस तरह से देखें, इसको खोल के मैंने चेक करा है। और अब मैं इसके अंदर लहसुन डालूँगी और इसी तरीके से हरी मिर्चें भी डालूँगी। बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा इसके अंदर लहसुन का और हरी मिर्चों का। और जब मैं इसको सेकूँगी तो इसकी जो स्मोकी इसके अंदर फ्लेवर आएगा वो बहुत ही ज़बरदस्त होगा। और ये देखें, बहुत ही आसानी के साथ थोड़ा सा फोर्स करके इसके <laughs> अंदर हरी मिर्चें डालनी है। और इसी तरीके से मैं दूसरे बैंगन में भी कट लगाऊंगी और उसमें भी हरी मिर्चें और लहसुन डालूँगी। ऑयल लगा लेती हूँ मैं इसके ऊपर थोड़ा सा। और इसी तरीके से मैंने ये लिए हैं टमाटर एक पाव और इन टमाटरों पर भी मैंने इस तरह से ऑयल लगा लिया है। अब दूसरे बैंगन को भी मैं इसी तरह से कट लगा लेती हूँ। बहुत ही क्विक रेसिपी है और बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाएगी और यकीनन सब लोगों को बहुत पसंद आएगी। एक स्टैंड मैंने ले लिया है, आप डायरेक्ट फ्लेम पे भी कर सकते हैं इसको। उलट उलट पलट के मैं इसको अच्छी तरीके से सेकूँगी और जब चारों तरफ से अच्छी तरीके से ये सिक जाएगा तो ये देखें इस कंडीशन का हो जाएगा। तो इसको मैं थोड़ा सा ठंडा करने के बाद इसके छिलके रिमूव कर दूँगी और बहुत ही आसानी के साथ इसके छिलके सारे ही रिमूव हो जाएंगे। ये देखें इस तरह। और जब तक मैं ये छिलके रिमूव कर रही हूँ, आप मेरी वीडियो को कर दें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और ये देखें इस तरह से सारे ही छिलकों को मैं इस तरह रिमूव कर दूँगी। बहुत अच्छी तरीके से ये गल गए हैं। टमाटर भी अंदर से बहुत अच्छी तरीके से गल गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। हरी मिर्चें और लहसुन भी बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया है। तो अब मैं ये सारे ही छिलकों को रिमूव कर देती हूँ इस तरह। और आप एक बार ये इस तरह से बना के ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को यकीनन इसका फ्लेवर बहुत पसंद आएगा। और ये देखें किस कदर अच्छी तरीके से ये गल गया था कि ये हमारे इसकी मदद से हम बहुत अच्छी तरीके से इसको मैश कर सकते हैं। और अगर आपका इस तरह से ना गला हो तो जब हम इसको भूनेंगे तब ये बहुत अच्छी तरीके से गल जाएगा।
बहुत ही आसानी के साथ और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा ये भुर्ता तैयार हो रहा है। और अब मैं कर लेती हूँ नेक्स्ट स्टेप और उसके लिए मैंने एक कढ़ाई में लिया है फोर टेबल स्पून ऑयल और एक मीडियम मैंने प्याज ली है। प्याज को मैंने इस तरह से फ्राई करना है कि इसका कलर भी चेंज ना हो और इसके अंदर मैंने डाले हैं दो अदद आलू। बच्चों को आलू बहुत पसंद होते हैं और इसके साथ बहुत मज़े के लगेंगे आलू। तो इसको भी मैंने ऑयल में ही फ्राई करना है और इसके अंदर मैं पानी यूज़ नहीं करूँगी। इसको कवर करके रखूँगी तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर। और इस तरह से ये होगा कि आलू भी बहुत अच्छी तरीके से गल जाएंगे और प्याज का कलर भी ख़राब नहीं होगा। तो ये देखें, इसको मैं कर देती हूँ कवर। और पाँच मिनट हो गए हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से आलू गल गए हैं। और ये देखें, प्याज भी बहुत ही लाइट सा कलर आ गया है प्याज के ऊपर। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी कुछ मसाले, जिसके अंदर है ज़ीरा one teaspoon, one four teaspoon है इसके अंदर kalonji और राई और Methi Dana है हाफ़ हाफ़ टी स्पून। और इन मसालों को मैं इसके अंदर डालकर एक मिनट के लिए चलाऊँगी और जब ज़ीरे की बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो फिर मैं इसके अंदर और मसाले शामिल करूँगी। और ये देखें, बहुत ही ज़बरदस्त इसके अंदर फ्लेवर आएगा राई, मेथी दाने और kalonji का। और अब इसको मिक्स करने के बाद मैं इसके अंदर डालूँगी हल्दी वन फोर टी स्पून और हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर डाली है पिसी हुई लाल मिर्चें और नमक मैंने डाला है हाफ़ टी स्पून। कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के मुताबिक कर सकते हैं। और ये देखें, इसके अंदर हरी मिर्चों का भी बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा, तो इसीलिए मैंने मिर्चें थोड़ी कम यूज़ की हैं। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी ये भुर्ता जो मैंने बहुत अच्छी तरीके से मैश किया था, इसको भी मैं मिक्स कर लूँगी। और आलू भी हमारे गले हुए हैं और टमाटर और बैंगन भी बहुत अच्छी तरीके से गले हुए हैं। अब हमें इसको करना है सिर्फ कवर और पाँच मिनट के लिए मैं लो मीडियम फ्लेम पे इसको कवर करूँगी ताकि इसका ऑयल ऊपर आ जाए। पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखें बहुत ही अच्छे तरीके से सारे मसाले मिक्स हो गए हैं और ऑयल जो है वो ऊपर आ गया है। इसके ऊपर मैं डालूँगी चॉप किया हुआ हरा धनिया और हरे धनिए को भी मैं मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद इसको एक मिनट के लिए दोबारा कवर करूँगी और ताकि हरे धनिए की भी बहुत अच्छी सी खुशबू इसके अंदर आ जाए। तो अब मैंने इसको मिक्स किया है। अब मैं मिलती हूँ एक मिनट के बाद।
एक मिनट हो गया है और ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है। हमारा ये बेहतरीन भुर्ता स्मोकी फ्लेवर के साथ तैयार हो गया है। यकीनन बहुत पसंद आएगा चावलों के साथ, ये बहुत ही मज़े का लगेगा, बच्चे और बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अपनी दुआओं में आमिर को, मुझे और मेरे मुल्क पाकिस्तान को याद रखिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलूँगी एक और रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।